Unit 2.3 data exploration. इससे ठीक पहले वाली यूनिट जो data acquisition की थी उसमें आपने पढ़ा या समझने की कोशिश की कि किस तरीके से हम कितने तरीके का डेटा कलेक्ट करते हैं और उस डेटा का कलेक्शन करने के लिए हम डिफरेंट डेटा फीचर्स जो हम एक टर्म यूज़ करते हैं, जैसे सैलरी का एग्जाम्पल लिया था कि सैलरी अगर आपको काउंट करनी है, प्रेडिक्ट करनी है, तो उसमें आपको इंक्रीमेंट भी देखना पड़ेगा, बेसिक सैलरी कितनी थी ये भी देखना पड़ेगा, और उसके साथ साथ डेटा के बीच में एक रिलेशन समझ में आए तो एक सिस्टम मैप कैसे क्रिएट करते हैं उसके लिए आपने पूरा का पूरा एक loopy वाली जो वेबसाइट है उसको हमने लास्ट वीडियो में विजिट कराया था और उसकी हेल्प से आप एक सिस्टम मैप जनरेट कर सकते हैं। अब हम आते हैं उससे जस्ट एक स्टेप आगे जो है आपका data exploration. To understand why we do data exploration before jumping straight into training an AI model, और इसका की कॉन्सेप्ट रहने वाला है डेटा का विजुअलाइजेशन। जैसे ही आपको नाम समझ में आ रहा है डेटा विजुअलाइजेशन, लाइक आपने जो डेटा इकट्ठा किया अब उस डेटा को आप कुछ इस तरीके से रखेंगे ताकि आपको समझ में आए कि वो डेटा आपके लिए एक सही आउटपुट देने वाला है या नहीं है, आपको उससे बेनिफिट कितना मिलने वाला है या कितने लेवल पे जाकर के उसकी एक्यूरेसी हाई होने वाली है। आप एक ऐसा ही मॉडल बनाना चाहेंगे, आप एक ऐसा ही प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहेंगे जो आपको नियर अबाउट 100% रिजल्ट दे सके। डेटा का एक्विजिशन के बाद में जरूरत पड़ती है डेटा को एनालाइज करने के लिए, और एनालाइज करने के लिए सबसे बेटर अगर कोई मीडियम है तो वो है डेटा का विजुअलाइजेशन। आपने जो डेटा इकट्ठा किया है उसे आप कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट करें ताकि वो डेटा किसी को भी आसानी से समझ में आए। जैसे किसी भी कंपनी को जब अपने साल का टर्नओवर बताना पड़ता है कि उसने कितना प्रॉफिट कमाया, उसे कितना लॉस हुआ, वो कितने स्टार्टिंग में कितने पॉइंट से शुरू हुई थी और आज कितने पॉइंट्स पर है, तो वो सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं चार्ट का, जिन्हें हम जनरली ग्राफ्स भी कहते हैं। आपको किसी बच्चे की परफॉर्मेंस देखनी हो, सन 2000 में कैसी थी, 2001 में कैसी थी, 2002 में कैसी थी, तब भी आपको अगर कोई वो चीज़ विजुलाइज करानी हो, लोगों को दिखानी हो, तो आप उसके लिए यूज़ करते हैं चार्ट्स का। ऐसे ही चार्ट या ग्राफ ये वो मीडियम है जिसके थ्रू आप डेटा को बहुत आसानी से, यानी डेटा आपके पास में नंबर्स की फॉर्म में रहता है, स्टैटिस्टिकल रहता है, उसी डेटा को आप ग्राफ के थ्रू जब दिखाते हैं तो वो बहुत आसानी से समझ में आ जाता है। So quickly get a sense of the trend, relationships, patterns contained within the data. Data कौन से मार्केट के ट्रेंड के हिसाब से काम करेगा या नहीं करेगा, उनमें क्या ऐसी रिलेशनशिप है, तो वो उस डेटा को एनालाइज करना आसान हो जाता है ग्राफ के साथ में। आप एक स्ट्रेटेजी बना पाते हैं अपने मॉडल को प्रिपेयर करने के लिए, आप कम्युनिकेट कर पाते हैं दूसरे लोगों के साथ में जब आपका खुद का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होता है। To visualise data we can use various type of visual representations. बहुत सारी रिप्रेजेंटेशन हो सकती हैं और इन रिप्रेजेंटेशंस को करने के लिए यहाँ पर एक वेबसाइट दी है जिसका नाम है data विज कैटलॉग डॉट कॉम। ये है द डेटा विजुअलाइजेशन कैटलॉग की वेबसाइट। यहाँ पर दो ऑप्शन है, search by function, view by list. तो आप अपने अकॉर्डिंग जिस तरीके का कंपैरिजन, जिस तरीके का चार्ट आपको चाहिए और वो चार्ट किस तरीके का किस काम में आएगा उसके लिए आप यूज करिए सर्च बाय फंक्शन। तो आपको यहाँ पर कैटेगरीज मिल जाएंगी। लाइक अगर आपको कंपैरिजन करना है तो आप जा सकते हैं बार चार्ट की तरफ, बॉक्स चार्ट की तरफ, बबल चार्ट की तरफ, बुलेट चार्ट की तरफ। या अगर आपको रिलेशनशिप क्लियर करनी है तो आप जा सकते हैं हीट मैप, इसी तरीके से radar chart, Venn diagram chart. तो ये कुछ अलग-अलग कैटेगरीज के हिसाब से अलग-अलग चार्ट्स की यहाँ पर लिस्ट दी हुई है। मोर देन 50 चार्ट्स इस वेबसाइट पर डेमोन्स्ट्रेटेड किए गए हैं। लाइक हम कंपैरिजन पर आते हैं और सबसे कॉमन चार्ट है बार चार्ट। तो बार चार्ट यहाँ पर इस वेबसाइट पर आपको क्या देखने के लिए मिलेगा कि बार चार्ट क्या होता है, उसकी पूरी की पूरी डिस्क्रिप्शन, उसकी एनाटॉमी, उसका फंक्शन, वो कैसे काम करता है। लाइक आप कंपैरिजन या पैटर्न्स को देख सकते हैं। और बार चार्ट से सिमिलर जो चार्ट है वो हिस्टोग्राम है, मल्टी सेट बार चार्ट है। तो ये उससे रिलेटेड जो चार्ट हो सकते हैं उसकी भी आपको गाइडेंस देता है। और किन साइट्स पर जाकर के या किन टूल्स का यूज करके आप उन चार्ट को यूज कर पाएंगे उसके बारे में भी इंफॉर्मेशन देता है। आप लोगों ने सिक्स सेवन एट क्लास में पढ़ाई है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, तो एम एस एक्सेल में आपने चार्ट बनाना सीखा है, एम एस पावर पॉइंट में भी आपने चार्ट सीखा होगा। तो यहाँ पर उन टूल्स के नाम दिए हैं, जैसे आप चार्ट बना सकते हैं एम एस एक्सेल या एप्पल नंबर्स के अंदर, any chart, M chart, D three, data hero, इसी तरीके से आपका गूगल शीट है, गूगल चार्ट है। ये वो सारे टूल हैं जहां पर जाकर के आप चार्ट को प्रिपेयर कर सकते हैं। इवन इस वेबसाइट पर उस चार्ट के बारे में समझाने के लिए एक छोटी सी यूट्यूब वीडियो भी यहां पर दी हुई है, तो आप इसका भी यूज कर सकते हैं। तो ये कंप्लीटली बहुत बेहतरीन वेबसाइट है जहां पर आप जाकर के डेटा को विजुलाइज करने के लिए कौन सी कैटेगरी आपको सूट करेगी, कौन सा चार्ट आपको सूट करेगा, वो आप यहां पर एनालाइज कर सकते हैं। तो ये है आपका data विज कैटलॉग डॉट कॉम। आगे देखिए, यहाँ पर ये वो सारे चार्ट्स की मैंने लिस्ट लगाई है। तो इन चार्ट्स के लिस्ट में आपको बहुत सारे chart, more than 50 plus charts हैं यहाँ पर। वो सारे चार्ट्स की हेल्प से आप अपने कंटेंट को, अपनी प्रॉब्लम को स्कोप करने के बाद में उसको विजुअलाइज कर सकते हैं, उसको समझ सकते हैं।
उसके बाद एक छोटी सी एक्टिविटी है आप सबके लिए कि आपने उस वेबसाइट dataviscatalog.com पर जाना है और वहां से कोई नए पांच तरीके के चार्ट्स आपको सीखने हैं और उनके बारे में आपको यहां पर मेंशन करना है। Like name of the representation, आपने कौन सा चार्ट सीखा, वन लाइन में आपको उसको डिस्क्राइब करना है, कैसे उसे ड्रॉ करेंगे उसके बारे में बताना है और वो किस तरीके के डेटा में हेल्प करेगा वो आपको मेंशन करना है। तो आप इस वेबसाइट को अच्छे से गो थ्रू कीजिए और समझिए कि इस वेबसाइट्स के थ्रू आप कौन-कौन से नए चार्ट अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यूज कर सकते हैं। अब यहां पर एक और छोटी सी एक्टिविटी है, sketchy graphs activity. It means आप अपनी कोई रियल वर्ल्ड में प्रॉब्लम सोचिए और उसका एक चार्ट बनाइए। जैसे यहां पर एक एग्जांपल दिया है कि एक गाना वो टॉप टेन की लिस्ट में कैसे आ सकता है, तो उसके लिए आपको क्या-क्या सोचना पड़ेगा। तो डेटा की फीचर्स क्या हो सकती हैं, लाइक वो गाना क्या ट्रेंड में भी है आज के टाइम में, उसका टेम्पो क्या है, उसका जेनर क्या है, उसकी ड्यूरेशन कितनी है सॉन्ग की, और उस सॉन्ग को जिस सिंगर ने गाया उसकी पॉपुलैरिटी कितनी है। तो ये सब कुछ पॉइंट्स हो सकते हैं, कुछ डेटा की फीचर्स हो सकती हैं जिनके बेस पर आप ये डिसाइड कर सकते हैं कि वो गाना टॉप टेन की लिस्ट में होगा या नहीं होगा। तो इसमें भी आप इनमें से अलग-अलग डेटा फीचर्स पर डेटा को विजुअलाइज करा सकते हैं। जैसे आपको लगता है कि पॉपुलैरिटी ऑफ सिंगर जो है वो बहुत ज़्यादा अफेक्ट करेगी गाना आपका टॉप टेन में आएगा या नहीं आएगा, तो उसके लिए आपने क्या किया, और जो सिंगर थे यानी उस गाने का सिंगर जिसे आप टॉप टेन में देखना चाहते हैं और उसके आसपास के जो सिंगर हैं जो पॉपुलर हैं उनकी भी आपने रेटिंग्स देखी कि किस सिंगर की पॉपुलैरिटी कितने परसेंट है, तो उसके आधार पे आप ये तय कर सकते हैं आसानी से कि वो जो सॉन्ग है वो टॉप टेन की लिस्ट में आने लायक है या नहीं है। तो ये एक एग्जाम्पल है, एक छोटी सी एक सिनारियो है जिसकी मदद से हमने ये समझने की कोशिश कर रहे हैं कि आप किसी भी रिजल्ट तक जाने के लिए कि गाना टॉप टेन तक पहुंचेगा या नहीं पहुंचेगा ये कौन डिसाइड कर रहा है। ये आपने जो डाटा कलेक्ट किया प्रेजेंट में और उस प्रेजेंट डेटा के ऊपर आपने एक प्रेडिक्शन लगाने की कोशिश की, लेकिन वो प्रेडिक्शन आपने कैसे लगाई, पहले आपने डेटा को विजुअलाइज किया। विजुअलाइज करने के लिए आपने डिफरेंट डेटा फीचर्स पर फोकस किया और डिफरेंट डेटा फीचर्स में भी आपने उसको फिर चार्ट के थ्रू विजुअलाइज करके उसको समझने की कोशिश करी। तो ये एक्टिविटीज आपको डेटा के एक्सप्लोरेशन के कॉन्सेप्ट को समझने में हेल्प करेंगी। I think आपको काफी हद तक डाटा एक्सप्लोरेशन का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। पहली स्टेज Problem scoping होती है जिसमें आप प्रॉब्लम को एनालाइज करते हैं, प्रॉब्लम को समझते हैं कितनी बड़ी प्रॉब्लम है। उसके बाद सेकंड स्टेज आपकी data acquisition की आ जाती है जिसमें उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको कौन-कौन सा डेटा चाहिए, डेटा कितने फीचर्स में हो सकता है। और तीसरी स्टेज है डेटा को विजुअलाइज करना, जो डेटा आपने कलेक्ट किया है उसे कुछ इस फॉर्म में रखना ताकि वो आपके सामने इजीली क्लियरली आपको विजुअलाइज हो सके, समझ में आ सके। तो यहां पर हम बस इतना ही समझ रहे हैं कि data exploration means data visualisation, data को क्लियरली विजुअलाइज करके समझना।
आपको इस पूरे कॉन्सेप्ट में कहीं भी कोई भी डाउट है तो प्लीज हमें कमेंट सेक्शन में बताइए, और हम चाहेंगे कि आप अपनी एक कोई प्रॉब्लम सोचिए और उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन करने के लिए आपने कौन-कौन से डेटा फीचर्स का यूज किया और कौन-कौन से डेटा फीचर्स का यूज करने के बाद में आपने उसे विजुअलाइज किस तरीके से किया, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए।